हेलो स्टूडेंट, लास्ट वीडियो में हम लोग पढ़े थे वर्कशीट फोर वर्ड्स प्रॉब्लम। आज हम लोग पढ़ेंगे subtraction five digit numbers and six digit numbers. ठीक है, सब्ट्रैक्ट करना है, सब्ट्रैक्ट करना तो हम लोग पहले से पढ़ते आ रहे हैं। अभी हम लोग क्या करते हैं, वर्कशीट सॉल्व करते हैं तो ज़्यादा ईजी लगेगा। ठीक है ना, देखते हैं वर्कशीट फाइव से स्टार्ट करते हैं। Worksheet five number one, subtract seventy eight thousand from seventy eight thousand three hundred twenty one from eighty five thousand two hundred thirteen. Subtraction के क्वेश्चन में हमेशा एक बात याद रखना कि फ्रॉम जब लिखा होगा तो फ्रॉम के बाद, ठीक है ना, जो भी डिजिट जो भी नंबर लिखा होगा उससे हम लोग को पहले वाले नंबर को माइनस करना है। इसका मतलब फर्स्ट प्लेस में एट्टी फाइव थाउजेंड लिखेंगे और सेकंड प्लेस में सेवेंटी एट थाउजेंड। सॉल्व करते समझ में आ जाए। ठीक है ना, फर्स्ट नंबर तो हम लोग फर्स्ट क्या लिखेंगे, eighty five thousand two hundred thirteen minus seventy eight thousand three hundred twenty one. अब माइनस कर देते हैं, थ्री माइनस वन क्या होगा, टू। वन में से टू माइनस तो होगा नहीं, तो हम यहाँ से एक बोरो ले लिए, टेंस हंड्रेड के प्लेस से क्या लिए, बोरो लिए, तो वन क्या बन गया, इलेवन। ठीक है, अब इलेवन में टू माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा, नाइन। ठीक है, अब क्या हो गया, ये इसको एक बोरो दे दिया तो यहाँ क्या रह गया, वन। अब ये वन से तो थ्री माइनस होगा नहीं, तो उसको नेक्स्ट नंबर से अब हम लोग क्या करेंगे, बोरो लेंगे। फाइव से अब हम लोग बोरो लेंगे, तो जब फाइव से बोरो लेंगे तो ये भी वन क्या बन जाएगा, इलेवन। ठीक है, अब इलेवन में थ्री माइनस किए तो इलेवन में थ्री माइनस करने तो क्या हो जाएगा, एट। ठीक है, अब देखो फाइव इसको वन बोरो दिया था तो फाइव क्या बन गया, फोर। अब फोर में एट माइनस तो होगा नहीं, तो एट से फिर से बोरो लिए तो फोर क्या बन गया, फोर्टीन। ठीक है, फोर्टीन में एट माइनस करेंगे तो क्या होगा, सिक्स। अब देखो एट इसको बोरो दिया था तो एट क्या बन गया अब हमारा, सेवन। ओके, अब seven minus seven zero, so answer is six thousand eight hundred ninety two. Next number solve करते हैं, समझ में आने लगेगा। नेक्स्ट नंबर क्या है, B, ninety six thousand five hundred seventy minus nine from ninety seven thousand two hundred ninety five. तो अब हम लोग फर्स्ट प्लेस में क्या लिखेंगे, किसको लिखेंगे, नाइन्टी सेवन थाउजेंड लिखते हैं, ninety seven thousand two hundred ninety five. ठीक है, अब नेक्स्ट नेक्स्ट अब इस नेक्स्ट नंबर क्या है, ninety six thousand five hundred seventy.
Ninety six thousand five hundred seventy. अब माइनस कर देते हैं, ठीक है। फाइव माइनस ज़ीरो तो फाइव हो गया, nine minus seven two, two minus five होगा नहीं क्योंकि क्या है, two is, two is smaller than five, तो अब हम इससे एक बॉर्डर ले लेंगे, तो बॉर्डर लिए तो टू क्या बनेगा, किसमें चेंज हो गया, ट्वेल्व, ठीक है। अब ट्वेल्व में फाइव माइनस करेंगे तो क्या होगा, सेवन, और सेवन वन बोरो दिया है तो सेवन क्या बन गया, six, six minus six zero, six minus six zero and nine minus nine zero, so answer is seven hundred twenty five. Okay, next क्या है, सी नंबर, नंबर सी सेवेंटी। अब देखो, अब तो याद हो गया होगा फ्रॉम के बाद वाले नंबर को पहले लिखना है। Seventy one thousand fifty seven minus sixty two thousand seven hundred eighty three, minus कर देते हैं। Seven minus three four, five minus eight होगा नहीं, क्यों, क्योंकि five is less than eight, so हम बोरो लिए, ठीक है। ज़ीरो है तो ज़ीरो इससे बोरो लेगा, तो ये क्या बन गया टेन, और टेन इसको दिया तो ये क्या बनेगा फिफ्टीन, ठीक है ना। क्या हो गया ये फिफ्टीन, और ये ज़ीरो क्या बन गया नाइन, ठीक है ना। वन से बोरो लिए तो वन क्या बन गया अभी ज़ीरो, ठीक है ना। इसको दिए ये टेन बन गया, लेकिन टेन ये कब रहता, जब हम सिर्फ इसके ले लेते, ज़ीरो की ज़ीरो से हम बोरो फाइव ले रहे हैं, फाइव ज़ीरो से मांग रहे हैं ना वन नंबर, तो ये ले लिया तो ये क्या हो गया फिफ्टीन, फिफ्टीन में एट माइनस करें तो क्या बनेगा फिफ्टीन माइनस एट सेवन, ठीक है। Nine minus seven two, zero minus two तो होगा नहीं, तो अब सेवन से बोरो लेंगे तो ये क्या बन गया ten, ten minus two eight, और सेवन वन बोरो दिया है तो ये क्या बन गया six, so six minus six is zero, so answer is eight thousand two hundred seventy. अब डी नंबर सॉल्व करते हैं, क्वेश्चन नंबर डी, ठीक है। Eighty nine thousand five hundred sixty minus eighty eight thousand seven hundred thirty two, minus कर देते हैं, ठीक है। ज़ीरो माइनस टू होगा नहीं, बोरो लिए ये क्या बन गया टेन, ठीक है। Ten minus two eight, six borrow दिया था तो अब ये क्या बन गया नेक्स्ट में five, five minus three, five minus three क्या हो जाएगा टू, फाइव माइनस सेवन होगा नहीं, अब ये बोरो लिए तो क्या बन गया फिफ्टीन, ठीक है। Fifteen minus seven eight, fifteen minus seven eight. अब देखो नाइन इसको वन बोरो दिया था तो नाइन किसमें चेंज हो गया? Eight, eight minus eight zero, eight minus eight zero. So answer is eight hundred twenty eight. D number solve हो गया। अब क्वेश्चन नंबर ई सॉल्व करते हैं, ठीक है। ई नंबर क्या है? E fifty thousand, fifty thousand minus forty two thousand one hundred fifty, ठीक है। इसको माइनस करते हैं अब, zero minus zero zero, zero minus five तो होगा नहीं। अब यहाँ से बोरो लेंगे, ये बोरो लिए टेन बना, फिर ये इसको बोरो दिया, ये नाइन हो गया। देखो अब ये क्या बन गया? नाइन, ये क्या बन गया? टेन, लेकिन ये इसको फिर से बोरो दे दिया तो ये क्या बन गया? नाइन और ये टेन, ये इसको बोरो दे दिया तो ये क्या बन गया? टेन, लेकिन लास्ट वाला क्या बन गया? नाइन, ठीक है। नाइन माइनस फाइव, अब नाइन में फाइव माइनस करेंगे, सॉरी यहाँ पे जीरो माइनस जीरो तो हम कर चुके हैं, तो यहाँ पे ऐसे नहीं होगा, हमको इसको यहाँ पे सॉल्व करते हैं। देखो fifty thousand minus forty two, two thousand one hundred fifty minus zero minus zero zero हो गया। अब देखो जीरो से माइनस होगा नहीं, बोरो लिए तो ये क्या बन गया? Ten, ten minus five five, ये इससे बोरो लेते आ रहा था तो ये क्या बन गया? नाइन, ठीक है ना। नाइन माइनस वन एट, ये क्या बन गया है? Nine, nine minus two seven, ये इसको बोरो दिए तो यहाँ क्या रह गया? Four, four minus four zero. So answer is seven thousand eight hundred fifty. E number solve हो गया। अब क्या है? F number, question number F solve करते हैं। Seventy nine thousand ninety six minus fifty three thousand eight, ठीक है। सिक्स में एट तो माइनस होगा नहीं, बोरो लिए, ये क्या बन गया? Sixteen, sixteen minus eight eight, nine इसको बोरो दिया था, ये क्या बन गया? Eight, eight minus zero eight, zero minus zero zero, nine minus three, nine में से थ्री माइनस करेंगे तो क्या होगा? Six, seven minus five two, so answer is twenty six thousand eighty eight. तो हमारा फर्स्ट नंबर सब्ट्रैक्शन कंप्लीट हो गया। अब हमको नेक्स्ट क्या बोला? फाइंड द डिफरेंस बिटवीन। अब हमको क्या करना है? दो इनमें डिफरेंस फाइंड करना है, इन दोनों में कितने का डिफरेंस है। डिफरेंस मीन्स में हम लोग पहले पढ़ चुके हैं, डिफरेंस मीन्स माइनस, डिफरेंस में भी हम क्या करेंगे? सब्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। तो अभी देखो सब्ट्रैक्शन में क्या किए थे, फ्रॉम के बाद वाले नंबर को हम लोग ऊपर लिखे थे और फिर माइनस किए थे, लेकिन डिफरेंस वाले में क्या करेंगे हम लोग सीक्वेंस वाइज लिखेंगे। फर्स्ट प्लेस में जो नंबर है उसको पहले लिखेंगे, फिर सेकंड प्लेस में। सॉल्व करते हैं, समझ में आ जाएगा, ठीक है।
सेकंड नंबर का फर्स्ट, ठीक है। अब देखो six lakh fifty four thousand three hundred seventy two minus one lakh twenty eight thousand four hundred fifty three, minus करते हैं, टू माइनस थ्री नहीं होगा, बोरो लिए, ये क्या बन गया ट्वेल्व, ठीक है। Twelve, twelve minus three nine, ये क्या किसमें कन्वर्ट हो गया six, six minus five one, three में फोर माइनस होगा नहीं, बोरो ले लिए, ये क्या बन गया थर्टीन, ठीक है। थर्टीन में फोर माइनस करें तो नाइन, फोर, फोर, देखो थ्री फोर से बोरो लिया था तो फोर क्या बन गया थ्री, अब इसको फिर से बोरो लेना बन गया टेंस, तो ये क्या बन गया thirteen, thirteen minus eight four, अब फाइव फोर को बोरो दिया था तो ये किसमें कन्वर्ट हो गया फोर में, four minus two two, six minus one five, so answer is five lakh twenty four thousand nine hundred ninety, ठीक है। अब बी नंबर सॉल्व करते हैं, nine lakh seventy six thousand five hundred seventeen minus five lakh twenty eight thousand seven hundred fifty three, minus कर देते हैं हम, सेवन माइनस थ्री क्या होगा, सेवन माइनस थ्री फोर, ठीक है। अब देखो यहाँ से वन में फाइव माइनस होगा नहीं तो फाइव से बोरो लेंगे, ये बन कन्वर्ट हो गया इलेवन में, eleven minus five six, four five किस में कन्वर्ट हो गया फोर में, फोर माइनस सेवन क्या हो गया, four is less than seven, so we take borrow and then this number is convert into fourteen, fourteen minus seven seven, six, six is convert into five and then we take borrow and then this number is convert into fifteen, fifteen minus eight seven and seven is convert into six, six minus two four and nine minus five is four. So answer is four lakh forty seven thousand seven hundred sixty four, ठीक है। अब next C D E F है, अब इसमें भी क्या करना है, सब में हम लोग को सब्ट्रैक्ट करते जाना है। तो सी डी ई एफ को आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा। अगर आप लोग को सी, देखो सी डी ई और एफ नंबर सॉल्व करने में अगर कोई प्रॉब्लम होगा तो आप लोग कमेंट कर दीजिएगा कि हमसे सी नंबर या डी नंबर नहीं बन रहा है, मैं उसका वीडियो बना के आप लोगों को सेंड कर दूंगी, ठीक है। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप लोग देख लीजिएगा। अब हम लोग थर्ड नंबर सॉल्व करते हैं, ठीक है। थर्ड नंबर में देखिए कैसे सॉल्व करना है।
Perform the following subtraction and check the answer. अब हम लोग को क्या करना है, सब्ट्रैक्ट भी करना है और फिर सब्ट्रैक्शन के बाद आंसर को चेक भी करना है कि जो आंसर हम लोग फाइंड किए हैं वो करेक्ट है या नहीं है। फर्स्ट नंबर सॉल्व करते हैं। फर्स्टली हम लोग क्या करेंगे, माइनस करेंगे, ठीक है। माइनस करते हैं A number nine thousand three hundred forty seven minus one thousand two hundred fifty one, seven minus one six, four में से फाइव माइनस होगा नहीं, बोरो ले लिए, फोर्टीन, फोर्टीन माइनस फाइव क्या होगा, fourteen minus five, fourteen minus five क्या हो गया, नाइन। हाँ, थ्री इसको बोरो दिया था तो ये किसमें कन्वर्ट हो गया, two, two minus two zero, nine minus one eight. हमारा आंसर क्या है, एट थाउजेंड नाइन्टी सिक्स। लेकिन अभी हमारा आंसर कंप्लीट नहीं हुआ। क्वेश्चन में क्या बोला था, subtract and check the answer. Subtract तो कर लिया, अब हम लोग आंसर चेक करते हैं। तो यहाँ पे चेक the answer. अब आंसर कैसे चेक करेंगे, आंसर चेक करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, जो हमारा आंसर आया है उसको हम लोग सेकंड वाले नंबर से ऐड कर देंगे। तो फर्स्ट हम लोग देखो जो सेकंड प्लेस में नंबर है उसको पहले लिख देते हैं। सेकंड प्लेस में क्या है, one thousand two hundred fifty one. तो यहाँ पे अब हम लोग क्या लिखेंगे, सेकंड प्लेस वाले नंबर को हम लोग को पहले लिखना है, तो क्या लिखेंगे, one thousand two hundred fifty one. फिर उसके बाद नेक्स्ट में क्या लिखेंगे, जो आंसर है उसको एट थाउजेंड नाइन्टी सिक्स। अभी अगर हम लोग इन दोनों को ऐड करते हैं, दोनों को ऐड करने से अगर हम लोग को फर्स्ट डिजिट मिल जाता है, इसका मतलब हम जो सॉल्व किए वो आंसर करेक्ट है, ठीक है। Six plus one seven, nine plus four, sorry five plus nine fourteen, four one आ गया carry, two plus one three, eight plus one nine. Answer क्या है हमारा, nine thousand three hundred forty seven. हमारे क्वेश्चन के फर्स्ट नंबर के इक्वल है, इसका मतलब जो हमारा आंसर है वो करेक्ट है। चेक हम लोग को ऐसे ही करना है। अच्छा, एक और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, आप लोग को ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। क्वेश्चन अब हम लोग बी नंबर आप लोग का होमवर्क आप लोग सॉल्व करिएगा, अगर कोई प्रॉब्लम होगा तो मैं बताऊंगी। अब मैं सॉल्व करती हूँ, चलो सी नंबर, ठीक है। सी नंबर सॉल्व करते हैं। Sixty two thousand five hundred forty six minus sixty one thousand seven hundred seventy seven, ठीक है। सब्ट्रैक्ट करते हैं, सिक्स में सेवन सब्ट्रैक्ट होगा नहीं, क्या लेंगे, बोरो, किसमें कन्वर्ट हो गया, sixteen, sixteen minus seven, sixteen minus seven क्या होगा, nine. Four इसको बोरो दिया था तो ये किसमें कन्वर्ट हो गया? थ्री। फिर फाइव से बोरो लेना पड़ा, ये बन गया thirteen. Thirteen minus seven six, thirteen minus seven six. Five किसमें कन्वर्ट हो गया? फोर। फोर माइनस सेवन होगा नहीं, फिर से बोरो लिए, क्या हो गया? Fourteen. Fourteen minus seven seven. Two किसमें कन्वर्ट हो गया? वन। अब one minus one zero, six minus six zero. So answer is seven hundred sixty nine. अब आंसर चेक करते हैं। Check the answer. Answer check कैसे करेंगे? सेकंड नंबर को पहले लिखेंगे हम लोग, six thousand sorry sixty one thousand seven hundred seventy seven. Second में क्या करेंगे, जो आंसर है अब उसको लिखेंगे सेवन हंड्रेड सिक्सटी नाइन। अब दोनों को ऐड करेंगे, दोनों को ऐड करने से हमारा फर्स्ट नंबर आना चाहिए। अगर इसके इक्वल आए इसका मतलब हम जो सब्ट्रैक्ट किए वो आंसर करेक्ट है, ठीक है ना। Seven plus nine sixteen, six one carry, seven plus one eight, eight plus six fourteen, four one is carry, seven plus seven fourteen, fourteen one plus one fifteen, five one is carry, one plus one two six. Answer is sixty two thousand five hundred forty six. अब ये दोनों इक्वल हैं, इसका मतलब हम जो सब्ट्रैक्ट किए हैं वो क्या है, करेक्ट है, ठीक है। सी नंबर सॉल्व कर लिए हम लोग। अब नेक्स्ट में कौन कौन से क्वेश्चन बच गया, B D E and F. इसको आप लोग सॉल्व करिएगा, अगर कोई प्रॉब्लम होगा तो आप लोग कमेंट करिएगा, मैं इसका वीडियो बना के सेंड कर दूंगी, ठीक है ना। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, find the difference between the largest number of five digit and the smallest number of three digit. Difference अभी हम लोग कैसे फाइंड किए थे, माइनस करके। अब इसमें भी हम लोग को डिफरेंस फाइंड करना है, लेकिन किसका, largest number of five digit and the smallest number of three digit. Question number four solve करते हैं। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे ये देखो अच्छे से। पहले तो हम लोग नंबर लिख लें, largest five digit number. Largest five digit number क्या होगा, ninety nine thousand nine hundred ninety nine, ठीक है। And the smallest number of three digit, ठीक है, स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर। अब हम लोग स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर लिखते हैं, तो स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर क्या है, हंड्रेड। अब इसमें क्वेश्चन में क्या है, डिफरेंस बिटवीन। अब इन दोनों में हम लोग को डिफरेंस फाइंड करना है, तो डिफरेंस के लिए हम लोग क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो डिफरेंस फाइंड कर लेते हैं।
Difference ninety nine thousand nine hundred ninety nine minus hundred, दोनों को माइनस कर देते हैं। Nine minus zero nine, nine minus zero nine, nine minus one eight, nine nine. Difference कितने का है? Ninety nine thousand eight hundred ninety nine. ये हो गया हमारा आंसर। ठीक है, तो हमारा Worksheet 5 कंप्लीट हो गया है। अब Worksheet 5 में आप लोगों को किसी भी क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम होगा, नहीं बन रहा होगा या फिर तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा, समझ में आया हो, तो आप लोग लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कर दें। ठीक है, अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग लर्न करेंगे properties of subtraction and Worksheet 6 and 7। Thank you.